असलाम वालेकुम आज यह मनाने जा रहे हैं पत्थर के गोश्ट का मसाला 100 ग्राम जीरा डाल दिया है पैन में 100 ग्राम अक्खा धनिया भी डाल देंगे इसमें देखिए यह पांच है यह चार सिनेमन स्टिक्स है यह बड़ी वाली है हो गया यह एक टेबर स्पून सिनेमन स्टिक्स यह भी डाल देंगे इसमें डाल देंगे एक टीस्पून कबाप चीनी कबाप चीनी एक लॉंग जैसा स्पाइस है जो काली मिली जैसा उपर की तरफ होता हो नीचे इसको टेल होती है यह कबाप चीनी एक टीश्पुन डाल दिया है भरकर इसमें कबाब चिनी पंदरा लॉंग डाल देंगे सौ ग्राम शाजीरा डाल देंगे शाजीरा बिलकुछ जीरे जैसा होता है लेकिने थोड़ा पारिक बारिक होता है सौ ग्राम हरी इलाइची डाल देंगे साथ बादियान का फूल भी डाल देंगे पचास ग्राम काली मिल्च डाल देंगे ब्लेक पेपर कॉंस एक टीश्पूल पत्थर का फूल भी डाल देंगे इस तरह से वता है पत्थर का फूल एक मुठ्थी टीश्पत्ता डाल देंगे तेस पत्य मेने तोड़ दिये हैं बड़ा पैन ले लिया है वह पैन चोटा पड़ रहा था अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे भूल लेंगे ड्राय रोस्ट कर देंगे यह मसाला आप अगर गोश्ट के सालम में भी यूज करो तो बहुत ही टेस्टी बनेगा बहुत सारी हैद्राबाडी डिशेज में इसका यूज होगा जो मैं आपको बताऊंगी मसाले भून चुके हैं जैसी थोड़ा क्रैकल होने लगा मैंने फ्लेम आफ कर दिया अब यह पूरा तयार है पिसने के लिए इस मसाले को क्राइंडर में थोड़ा थोड़ा करके पिस लेंगे पत्थर के गोश का मसाला आप साल मर तक बरनी में भर कर यूज कर सकते हो पत्थर के गोश का मसाला तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो पिसे लाइक करें शेयर करें और में चैनको सब्सक्राइब करें ठैकिए पहुँचे